बिलाल मुरती पे रोग लगी वी इस पर किसने लगा ही रोग महराची ने अट्या क्यों क्या दिक्कत है कि अगर जीवन में एक वारा युद्ध्या नहीं आए तो क्या युद्ध्या में आपका स्वागत है काफी मज़ेदार और काफी भक्ति माय क्योंकि हम जाने वाले हैं और यह प्लान बना है हमने और अब तुरंत निकल रहे हैं आयोध्या के लिए मतलब समझ सकते हो कितनी जादे एक्साइटमेंट और कितनी जादे खुशी हो रही है है और एक्डब आचानक से मेरी आ जाते हैं मैं हमें आछी कहीं निकल जाता हूँ घ्याएटक क्योंकि यह दुद्धार गया कि लागं लागनाव के लिए यह रहाएं लग तो अब हो रहे हैं तो अब हो रहे हैं तैयार कैसे लगणा ऑगर रहाएं वह ऐसो न घाड़ी कर दी है हमारी गाड़ी और यह आगे हमारा ओता हूए तो या ने ओटो को कार बना दिये गाइए तो हमको आरी बस मिल चुकी है और इस बार इनने कंबल भी दिया है मतलब देखो घर्मी में कंबल दे रहे हो जम भी ठंड में गया थे एक बार कहीं पर बाहर तो मुझे कंबल नहीं दिये थे मताव नाइन साफ ही तो सरयाम यार डिस्कोड बार बना कर रक रक ता मुटल आप जो बड़ा सब मौल देख रहे हैं वह फिनिक्स मौल अब भाई में बस में पर फ्लाइट में इतनी जाता उपर बोलो बज्रंग वली की जय हो जय हो जय हो बावा कि यह जय हो जय हो देवास देवास है ना यह पर पास में हम लोग और आप यह निए गन्ने का जूस औ भाईयों आपको घर बेटे बेटे आज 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 दर्शन तो कराओं गाई साथ में यह देख लो आप कानपूर में है गंगा जी तो गंगा जी के भी दर्शन कर लोगर में बेठे बेटे ठीक है अभी हमारी बस थोड़ी स्लो चल रही क्योंकि आगे थोड़ा सा ट्राफिक ह तो आप लोगों कि मैं कब तयार हो गया गाड़ी के से आगई पीछे और बस से कब उत्रा तो मैं आज सुबहेच साथ बजे बस से उत्रा लगनों में अपने दोस्त में रहते हैं तो मैंने उनसे बुछा कि आप लोग भी चलोगे का यह तो मुझे लगा मना कर देंगे कि आपको पते ही कि मैं काफी उम्र दराज हो चुका हूँ 20-22 साल का तो मेरे पास ट्राइंग लैसे तो आप गाड़ी में चला हूँ आयोध्या तक और यह रहा है अपना यह चोटा विरे में है क्योंकि आप बिल्कुल भी छोटा नहीं रहा है हमने यहां पर आगे भाई देखो भाई आइसी बात नहीं द्रैविंग लैसें की बात नहीं है मेरा मन्स जाने का तो मैंने एक ट्राइवर रखती है तो आपनी जाता महेंगा ट्राइवर इसको मिला है तो गाइस अब हम लोग जाने वाले आयोध्या जारे कि यह देखो गोर्ड तो अब्से पहले त अन्मान जन्मत्सों भी है तो उसके लिए रिल वागरा बनाएंगे और काभी जादा एक्साइटमेंट वारा व्लोग देने वाला है मजा आने वाला है व्लोग में तो एंड तक देखना है तो गाइस यह रही अपनी आई-20 जो की इसकी गाड़ी है और मैं पहली बारो ऐस में ब्लोग जो पर लेके जो जो सब्सक्राइं हो हां जैसे की बड़ी गाडीया होती है उन करने वाले हमको काफी जादा दूर जाना है तो यह लगा लिए हमने सीट बेल्ड जो की हमारी होगी तो आप सही बोलता भाई आप भी लगा लीजिए वरना कहीं रह जाएंगे छूट जाएंगे पीछे और हम आगे चले जाएंगे तो काफी ज्यादा टेस्टी यार यहां के जालूग पराथा और चाय का तो मतलब लाजबाब बहुत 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 थेंक्यू क्या नामें आपका क्या नामें मदद करी अभी यह पाच्वे बंदे लेकिन हमार साथ जा नहीं रहें कि अमने बता दिया गर थैंकि समझ राई कौन से कामें आपका कोडी पुरवा कोड पाच्चा चेट गर रहा है कि आपके बाच्चा ज़ित गर था हम लोग के अवल चाल लोग जा रहें अधिया ईंद्टा झीथ कर रहा था कि तो वह अन्व को भाई को मिलके रास्ते मेंध अभी तो चले गया है बाई बहुत बहुत थेंक अपने इम्हां मदद करी ठीक है तो किसा लग रहा जूटबल काप को अभी ये व्लोग देखने तो फटार दिया उनका नाम है सूरज अभी व्लोग में सब पता दिल जाए का ठीक है अंकल अंटी अगर आप देख रहे हो तो देख लेना कि आपके बच्चों ने क्या सितानी करें तो भाई वह दे अपने भी ऊपने देखå में तो अस्टन मैं उनको ठैंक्यू भूलें के टेंगे थान्क्यू थांक्यू बहुत ग्या यकर्णी वह बहुत जारा तरगया था वह उसको मारने आरने दया लगे लोगह कर दो कर दो किसा लगए को यह वह रही आप यहा लागे लेकिन हमने तो बहुत अच्छा लगा तो यह इंटर हो रहे हम आयोद्या के लिए और यह रास्ता फिलाल तो खराब हो रखा है मतलब क्योंकि इसका काम चल रहा है अभी बढ़िया निर्मान का रही है तो इसलिए थोड़ा सीन है हो जाएंगे लेकिन जल्दी वाइस हम कि अधा यह गवारत तक बहुत नहीं अगते थेख लिए पारकिंग जगा पता नहीं हम को क्योंकि कोई लोकल का बंदा हमारे साथ यह नहीं बिल्कुल अंजान की तरह हम जो जो भी लोग बताते जारें वैसा करते जारा है पिर देखते हैं क्या होता है भाही कारी कहा लग जब अखजिक हो, जा मैं आझ ऑज भूम। ए वह उतौर को प्रिया दिया सकता हैंता। क्यों कहता है को से एम्म। बहुत कंचित ही लाएकर मैंने आप क्योंचाने हैंता कॉ सरुत्थ इन Hal के रहां? बारों मैंने या बीटित और 180 सब्सक्राइब एक बार गुर गई श्रीडाम है वाइज हम आचुके डायट इरिक्सा में अब आप सोचेगे कि अमीरिक्सा में केसे आया तो भाई बहुत लंबी कान यह पार्किंग मिलनी रही ती कि वह यह हमको लेकर आए सामचे अले बोले पार्किंग दिलाएंगे गाड़ी का यह और ख अब जाएंगे रिल बनाने बढ़िया देखते हैं तो फाइनली गाइस हमारा इंतजार हो चुका है करता हम लोग पहुच चुक है अध्या जी में जो की मेरा एक सपना था यहाँ पर आना और काफी जादा मजा आने वाला इस व्लोग में तो इसको आखरी तक देखना हो य है युद्या में आपका स्वागत है तो हम लोग जा रहे हैं अभी हनुमान गड़ी वह सब यह तो यह है मैं एंट्रेंस गेट हनुमान गड़ी मंदिर का और काफी खुबसूरत नजारे आप देवालों पर देख सकते हैं एकदम और यह मां चुके अंदर और यह जोग साम कि खुबसूरत सा मंदिर देख रहें यह हनुमान गड़ी मंदिर है और सामने बहुत प्यारी सी मुर्थी अनुमान जी की है यहां का इतियास मैं आपको बता दूं कि स्वयम हनुमान जी यहां पे निवास करते थे जब राम जी का राजपाट था यहां पर तो हनुमान जी रक्षा के लिए हनुआ जी को यहाँ पर बतलब विराजमान होते था यहाँ पर इसी लिए यहाँ पर कड़ में हनुआजी समाय हुए हैं ऑने आप देख रहे हैं ये हनुमान चालीसा और हनुमान अष्टकम सारी चीज़े हो यह और यह हम आचुके हैं सालीघृत्तर की और raman पत्थर से अपने राम जी और सीटा जी लक्समान जी सबी आप सामने आप देख रहे हैं यह सालीगरम पथ्थर जो की नेपाल से अभाल गया गया जिससे ह्पनी सबस्क्रांड जी और हनवान जी की मुर्ति सब्सक्राइब्स दियर कि ÖPN पत्तर है यह बताते हैं राम जी के युग का है मतलब करीब इसको इतने जादा पूझते हैं और इसके अंदर जो है राम जी और सभी साक्षा देवी देवता इसके अंदर बस्ते हैं इसलिए इस पत्तर की इतनी मान नेता है दोस्तों सामने आप जो देख रहे हैं ये है राम जान की रसोई जिसे सीता की रसोई भी बोला जाता है मानने था है कि सीता माता ने भी इस रसोई में पंच रिसियों को बोजन करवाया था इसलिए माता सीता समस्त लोग की अंडपुर्णा है तो आज भी यहां पर मतलब हजार से दो यार सादूओं को भोजन कराया जाता है जो की काफी अच्छी और काफी सरानी वाली बात है अब लोग अभी आए हुए गुपतार गाट पे गुपतार गाट पर सामने देख सकते हो आप यह तो यह वही है और इसका यह माननेता है कि यह नदी आज भी एगदम शांत रहती है तो आपको थोड़ा सब दिखाते हैं लोकेशन तो आगे चलके वह मंदिर है जिसके लिए युद्या जाना जाता है स्री राम जन्म भूमी लेकिन वहाँ पर कुछ भी अलाउड नहीं है क्योंकि मोबाल अंदर अलाउड नहीं है तो हम अपना मोबाल यहीं रखके जा रहा है अंदर ठीक है अम लोगे फिलाल आयोध्या में आइट साइड आप देख सकते हैं कि काफी ज्यादा टूटा फूटा है वह इसलिए इसका रिजन यह है क्योंकि आप अभी सड़क अधिया काफी ज्यादा अच्छा लगा मतलब की बहुत ज्यादा अच्छा लगा बेख निकाल लगा समारा हो अपना सब सब्सक्राइब लेचल लोग हो चुके है तयार और अभी हम लोग जा रहे हैं अन्मान ची के जल्सन करने या पता नहीं जाएंगे अभी हमको कुछ सब्सक्राइब नहीं है बहुत डिंजर वाले इनका नाम नाहीं लेओ तो बेहतर है वरना यह क्या करेंगे वरना यह सुन भाई जैसे अरकते दिखाने लगेंगे अभी यहीं पर इतना बुरा मारेंगे ना साल पैचान में नहीं आगा जिंद और भूल जाएगा तू तू कि अधिक है काटे ताकि बंदर ना बेठे यह को गाड़ी को बरने काटे रखे रखे ताकि बंदर ना बेठे अधिक उपार नीचे यह सब्सक्राइब कि अधिक हम लोग अभी आचुके हैं बड़े अनुमान जी जो कि आप देख सकते हैं पीछे इतना प्यारा नजारा यहां का अंदर अनुमान जी का मंदीर है और काभी सही ना जा रहा है अंदर यहां कि पता लगेगा यह रिल बन रही यहां पर है इनकी कि अभी हम लोग है सर्यू घाट पे और आप यकीन नहीं मानों के माकसम इतना ज्यादा अच्छा लग रहा है मतला अंदर से इतनी अच्छी वाइब आ रही है और समझी सकते आप बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है जीवन सफल हो गया कसम से बहुत अच्छी फीलिंग है अगर जीवन में एक वारा युद्ध्या नहीं आए तो क्या युद्ध्या है भाई कि यह देगा तो सीना भाई का सीने अब आए वाई सर्यू घाटे आपने देखी होगी अब बोल देने उसका बोल देने गई बोल बोल गई बानिया कि वाई का सीन आ रहा इतर यार यह सामने आप जो मनमोहक द्रस्ट देख रहे हैं यह है सर्यू घाट का जहां पर चल रही है है तयारी सर्यव आटी की जो की कुछी देर में हाँ पहोने वाली है और जिसका बाऊंजारा ओ जिसका लुफ्थ हम लोग उठाने वाले हैं और काफी सही होने वाला है जैसा कि हमने पहले सुना था था भब भी दो लेते हैं और इसका अनाद भी है मैंदर को characteristic है कि अब आपने देखा सटीयों आर्थी हुई है रीसांति तक बहुत ज्यादा इसमें सुकून मिला है कल रमने करती ती लेकिन आज में आज बहुत ज्यादा सुकून मिलों हमीया ज़सांति जाने सनुदो ghost क्योंकि बहुत ही ज्यादा सुपूर रहे हैं पहली वह ये आर्धी हमने अटेंड किये और काफी ज्यादा अच्छा लगा जैसी आज है तो अटे अटे आटे शेंट है क्याट है कर दो हो कर दो है कर दो है तो गाई सामने जो केमरा देख रहे हो यह कितने का भाई एक रोगा केमरा भाई तेरा मेरा घर जाएंगा इसमें पूरा कर देख रहे हैं इसमें दिखेंगा वो और जा रहा है तो भाई से केमरा है अपने भाई का अपने गाउं के तेरी बार आप देख रहे हों इनको लेकिन यह बहुत बड़े वो क्या है शूटर है पुरी मुया बना लेते ही है आप जो देख रहे हैं वह आयोध्या का रेलवे स्टेशन है मतलब कि रेलवे स्टेशन पर पूरा मंदिर बना हुआ है आप जज नहीं कर सकते कि लेकिन वापिश आया 10 किलोमेटर से केवल देखने के लिए क्योंकि मुझे देखना था बहुत ज्यादा अंदर उत्सुत्ता हो तो काफी सही लगा और मतलब मज़ेदार है अब बतलब कि हर चीज में भगवाने यहां पर हर चीज में भगवाने पत्तर से लेकर रिलेटर्टेशन से लेकर सब्सक्राइब और मज़ा आगया यह जर्मी हमारी काफी ज्यादा सही रही और काफी मज़ा आया इसे ही आगे बने रहो अपने साथ थेंक यू सो मुझ